नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है 19 अगस्त शनिवार दोपहर सवा तीन बजे राजस्थान की पंद्रह बड़ी खबरें। इस न्यूज़ बुलेटिन के प्रायोजक हैं विनी विनी केक एंड मोर। तो सबसे पहले एक नज़र डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। पूर्व सीएम राजे को मनाने में जुटी बीजेपी, आयकर विभाग में भारी फेरबदल। राजस्थान में पेपर लीक पर अब उम्र कैद व 10 करोड़ रुपए तक लगेगा जुर्माना। अब स्थानीय भाषा में होंगे लोन एग्रीमेंट और सुप्रीम कोर्ट बोला सोशल मीडिया पर अभद्र पोस्ट के लिए सजा जरूरी। और अब खबरें विस्तार से। भारतीय जनता पार्टी राजस्थान के सीनियर नेता और पूर्व सीएम vasundhara raje को मनाने में जुट गई है। पार्टी सूत्रों के अनुसार उन्हें न सिर्फ अहम जिम्मेदारी दी जाएगी बल्कि पूरे चुनाव में उनकी जरूरत को पार्टी महसूस कर रही है। दरअसल अब बीजेपी ने राजस्थान विधानसभा चुनाव के लिए चुनाव प्रबंधन कमेटी और संकल्प पत्र कमेटी की घोषणा की तो इन दोनों में ही पूर्व मुख्यमंत्री vasundhara raje का नाम नहीं था। इसके तुरंत बाद vasundhara raje के समर्थकों ने सोशल मीडिया और जमीन पर लगातार एक के बाद एक कई बयान दिए। इसके बाद अब पार्टी नेतृत्व ने संकेत दे दिया है कि विधानसभा चुनाव में राजे को अहम जिम्मेदारी दी जाएगी। राजस्थान में आयकर विभाग में भारी फेरबदल किया गया है। राज्य में चीफ कमिश्नर और महानिदेशक अन्वेषण स्तर के इकसठ अधिकारियों के तबादले किए गए हैं और आठ अधिकारियों को अतिरिक्त कार्यभार दिया गया है। प्रधान आयुक्त स्तर के 112 अधिकारियों के तबादले किए गए हैं और 55 अधिकारियों को अतिरिक्त चार्ज दिया गया है। कमिश्नर स्तर के 80 अधिकारियों के तबादले किए गए हैं और इक्यासी को एडिशनल चार्ज दिया गया है। केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड ने इस संबंध में तीन अलग अलग आदेश जारी किए हैं। आदेश के अनुसार राज टंडन को राजस्थान में महानिदेशक अन्वेषण के पद पर लगाया गया है, जबकि इस पद पर काम कर रहे के वी वेंकट नरसिम्हा का तबादला हैदराबाद कर दिया गया है। ज्योति कुमार को उदयपुर का चीफ कमिश्नर प्रधान आयुक्त, एस के मीणा को सेंट्रल यूनिट जयपुर, रोली अग्रवाल को appeal unit one Jaipur commissioner, Alka Gautam को अपील फर्स्ट जयपुर, शैलेंद्र शर्मा को टीडीएस जयपुर, मीनाक्षी बोहरा को ऑडिट यूनिट जयपुर, लविश कुमार को अपील यूनिट फोर जयपुर में लगाया गया है। कमिश्नर पुरुषोत्तम त्रिपुरा को अपने वर्तमान पदभार के साथ अपील यूनिट फर्स्ट अजमेर और अपील यूनिट फर्स्ट उदयपुर का अतिरिक्त कार्यभार दिया गया है। इसी प्रकार कमिश्नर अलका गौतम को अपील वन अजमेर और अपील टू जयपुर का अतिरिक्त कार्यभार दिया गया है। अलका राजवंशी को अपील थ्री जयपुर का अतिरिक्त कार्यभार दिया गया है। प्रतियोगी परीक्षा में पेपर लीक के आरोपों से घिरी राजस्थान सरकार ने नकल माफिया पर शिकंजा कस दिया है। अब भर्ती परीक्षाओं में पेपर लीक के दोषी को 10 करोड़ रुपए तक जुर्माने के साथ ही उम्र कैद तक की सजा होगी। इससे संबंधित कानून लागू हो गया है। ऐसी सजा का प्रावधान करने वाला राजस्थान देश का पहला राज्य है। राज्यपाल की मंजूरी के बाद राज्य सरकार ने अधिसूचना जारी कर दी है। इससे ये विधेयक अब कानून के रूप में बदल गया है और इस कानून में पेपर लीक के दोषी के लिए न्यूनतम 10 साल की सजा का प्रावधान किया गया है।
रिजर्व बैंक ने लोन को लेकर बैंकों को नए दिशा निर्देश जारी किए हैं। अगले साल तक जनवरी से लागू होने वाले इन दिशा निर्देशों के मुताबिक हिंदी जैसे ग्राहक की अपनी भाषा में लोन एग्रीमेंट होगा, उसमें बैंकों को पेनल्टी और लेट फीस के नियम बोल्ड अक्षरों में लिखना पड़ेगा। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि सोशल मीडिया पर अभद्र और अपमानजनक पोस्ट करने वालों को सजा मिलनी ज़रूरी है। ऐसे लोग माफ़ी मांगकर आपराधिक कार्यवाही से नहीं बच सकते हैं, उन्हें अपने किए का नतीजा भुगतना होगा। सर्वोच्च न्यायालय ने शुक्रवार को ये टिप्पणी करते हुए तमिलनाडु के एक्टर और पूर्व विधायक एस वी शेखर के खिलाफ दर्ज मामले को रफा दफा करने से इनकार कर दिया। उनके खिलाफ महिला पत्रकारों पर आपत्तिजनक टिप्पणी करने का मामला दर्ज किया है। राजस्थान के कोटा जिले में पंचायती राज संस्थाओं उपचुनाव से संबंधित पंचायती राज संस्थाओं के निर्वाचन क्षेत्र में स्थित औद्योगिक वाणिज्यिक प्रतिष्ठानों के नियोजकों के उनके क्षेत्र में मतदान दिवस 20 अगस्त को सवैतनिक अवकाश घोषित किया गया है। कोटा के संयुक्त श्रम आयुक्त कमल सिंह चांदोलिया ने बताया कि इटावा एवं सांगोद के निर्वाचन क्षेत्र में औद्योगिक वाणिज्यिक प्रतिष्ठानों के नियोजकों को उनके क्षेत्र में मतदान दिवस के लिए सभी कामगारों को सवैतनिक अवकाश देने के निर्देश दिए गए हैं। अठारहवीं ऑल इंडिया हनुमान सिंह महिला हैंडबॉल प्रतियोगिता का शुक्रवार को उद्घाटन हुआ। जैसलमेर के शहीद पूनम सिंह स्टेडियम में हुए उद्घाटन समारोह में एमएलए रूपाराम धनदेव, एसपी विकास सांगवान, हैंडबॉल संघ के प्रदेशाध्यक्ष हरीश धनदेव, जिला अध्यक्ष मयंक भाटिया, सभापति हरिवल्लभ कल्ला व डीआईजी योगेंद्र सिंह मौजूद रहे। इस दौरान तगाराम भील ने अलगोजा वादन किया। उद्घाटन के बाद हैंडबॉल के मैच हुए, जिसमें राजस्थान पुलिस की टीम ने झंडे गाड़े। उद्घाटन समारोह में विधायक धनदेव ने कहा कि जैसलमेर के खिलाड़ियों ने देश दुनिया में अपना नाम रोशन किया है। 2024 लोकसभा चुनाव के लिए आम आदमी पार्टी और कांग्रेस दोस्ती का हाथ मिला चुके हैं, लेकिन इससे पहले दोनों दलों के बीच टकराव भी देखने को मिलेगी। दिल्ली और पंजाब में कांग्रेस से सत्ता छीन चुकी आपने अब राजस्थान विधानसभा चुनाव में अकेले सभी 200 सीटों पर चुनाव लड़ने का ऐलान कर दिया है। पार्टी जल्द ही उम्मीदवारों का ऐलान भी करने जा रही है। कांग्रेस और भाजपा के बीच सीधी लड़ाई वाले सूबे में तीसरी ताकत की एंट्री से राजनीतिक समीकरण बदल सकते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 22 से 24 अगस्त से दक्षिण अफ्रीका के जोहान्सबर्ग का दौरा करेंगे। वो दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति मटामेला साइरस रामफोसा के निमंत्रण पर वहां जा रहे हैं, जहां वे पंद्रहवें ब्रिक्स शिखर सम्मेलन में भाग लेंगे। दक्षिण अफ्रीका की अपनी यात्रा के बाद ग्रीस का भी दौरा करेंगे, जहां वो ग्रीस के समकक्ष कायरिकोक्स मित्सोटाकिस से मुलाकात करेंगे। विदेश मंत्रालय ने एक बयान जारी कर इस बारे में जानकारी दी है। राजस्थान आवासन मंडल में दो सौ अट्ठावन पदों पर भर्ती के लिए मंडल प्रशासन ने आवेदन की अंतिम तिथि को बढ़ा दिया है। अब अभ्यर्थी 21 अगस्त तक ऑनलाइन आवेदन कर सकेंगे। शुक्रवार को आवेदन की आखिरी तारीख, लेकिन बोर्ड प्रशासन ने इसे तीन दिन के लिए बढ़ा दिया है। मंडल सचिव अल्पा चौधरी ने बताया कि अभ्यर्थियों की भीड़ को देखते हुए हमने इसकी तारीख को 21 अगस्त तक बढ़ाने का निर्णय किया है।
झुंझुनू जिले में जन आधार कार्ड में फर्जीवाड़ा किया जा रहा है। एक ही कार्ड में 16 फर्जी नाम जोड़ दिए गए हैं। जोड़े गए नामों में इंसानों के साथ साथ जानवरों के नाम भी हैं। इसके अलावा फोटो में भालू, शेर, फूल आदि की फोटो अपलोड की गई है। मामला जिले के आनंदपुरा गांव का है। यहां एक परिवार के जन आधार कार्ड में चार सदस्य हैं, लेकिन फर्जीवाड़ा कर सोलह नाम और जोड़ दिए गए हैं। इंसान की जगह जानवर के नाम जोड़ दिए गए हैं। यही नहीं, फोटो भी जानवरों की ही अपलोड की गई है। मामला सामने आने के बाद अधिकारी जांच पड़ताल में जुट गए हैं। मेडिकल काउंसलिंग कमेटी ने मेडिकल प्रवेश परीक्षा नीट में काउंसलिंग के लिए दूसरे राउंड का ऑल इंडिया कोटे फाइनल सीट अलॉटमेंट जारी कर दिया है। एम्स, जिपमेर और सेंट्रल यूनिवर्सिटीज तथा ईएसआईसी मेडिकल कॉलेज की काउंसलिंग एक कॉमन पोर्टल पर हुई। तीसरा राउंड काउंसलिंग रजिस्ट्रेशन 31 अगस्त से 4 सितंबर तक चलेगा। कोटा में करियर काउंसलिंग एक्सपर्ट परिजात मिश्रा ने बताया कि ऑल इंडिया 15 प्रतिशत कोटे में एमबीबीएस कोर्स के लिए जनरल कैटेगरी की क्लोजिंग रैंक बाईस रही। राजस्थान लोक सेवा आयोग ने सहायक अभियंता यांत्रिक के 12 पदों के लिए अधिसूचना जारी की है। ऑनलाइन आवेदन 23 अगस्त से भरने शुरू होंगे। सचिव रामनिवास मेहता ने बताया कि सहायक अभियंता यांत्रिक के ऑनलाइन आवेदन 23 अगस्त से 22 सितंबर रात्रि 12 बजे तक भरे जा सकेंगे। ऑफलाइन आवेदन स्वीकार नहीं किए जाएंगे। शैक्षणिक योग्यता, विषयवार पदों की संख्या, वर्गवार वर्गीकरण एवं अन्य जानकारी आयोग की वेबसाइट पर उपलब्ध करवाई गई है। राजस्थान लोक सेवा आयोग द्वारा कनिष्ठ विधि अधिकारी प्रतियोगी परीक्षा 2023 का आयोजन 28 और उनतीस अक्टूबर 2023 को किया जाना प्रस्तावित है। परीक्षा का विस्तृत कार्यक्रम यथा समय जारी कर दिया जाएगा। आयोग सचिव ने बताया कि इस परीक्षा के तहत नॉन टीएसपी के एक और टीएसपी के छह कुल 140 पदों पर भर्ती के लिए विज्ञापन 5 जुलाई को जारी किया गया था। आयोग सचिव ने बताया कि इस परीक्षा के लिए नॉन टीएसपी के एक और टीएसपी के छह कुल 140 पदों पर भर्ती के लिए विज्ञापन 5 जुलाई को जारी किया गया था। राजस्थान की जेलों में बंद बंदियों की पेशी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए होगी। भरतपुर में प्रदेश के कुख्यात गैंगस्टर कुलदीप जघीना और नागौर में हरियाणा के गैंगस्टर संदीप बिश्नोई उर्फ संदीप सेठी की कोर्ट में पेशी पर लाते समय गोलियों से भूनकर हत्या करने के बाद उच्च न्यायालय ने बंदियों की सुरक्षा के लिहाज से पेशी वीसी से कराने की सख्त हिदायत दी है। हाईकोर्ट के आदेश की पालना में अब तक हार्डकोर बंदियों की पेशी वीसी से कराई जा रही थी, लेकिन अब सभी वर्ग के बंदियों की पेशी वीसी से कराने पर काम चल रहा है। bikaner मंडल में दो केंद्रीय कारागार, एक महिला जेल, तीन जिला जेल एवं नौ उप कारागार हैं। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।